सावन यानि महाशीव का महिना उत्सव और उल्लास का महिना चंद्रियान की सफलता ने उत्सव के इस माहुल को कई गुना बढ़ा दिया है चंद्रियान को चंद्रमा पर पहुँचे तीन दिन से ज्यादा का समय हो रहा है इस सफलता इतनी बड़ी है कि इसकी जितनी चर्चा की जाएं वो कम है जब आज आपसे बात कर रहा हूँ देख पुरानी मेरी कविता की कुछ पंक्तियों याद आ रही है आसमान में सिर उठा कर घने बादलों को चीर कर रोशनी का संकल पले अभी तो सूरजूगा है द्रड निश्चे के साथ चल कर हर मुश्किल को पार कर गोर अंधेरे को मिटाने अभी तो सूरजूगा है आसमान में सर उठा कर घने बादलों को चीर कर अभी तो सूरजूगा है मेरे परिवारजन 23 अगस्त को भारत ने और भारत के चंद्रियान ने ये साबित कर दिया है कि संकल्प के कुछ सूरज चांद पर भी उगते हैं मीशन चंद्रियान नए भारत के उस स्पिरिट का प्रतिक बन गया है जो हर हाल में जीतना चाहता है और हर हाल में जीतना जानता भी है साथियों इस मिशन का एक पक्ष ऐसा भी रहा जिसकी आज मैं आप सब के साथ विशेश तोर पर चर्चा करना चाहता हूँ आपको याद होगा इस बार मैंने लाल के लिए से कहा है कि हमें विमेन लेड डेवलेप्मेन को राष्ट्रिय चरित्र के रूप में ससक्त करना है जहां महिला शक्ति का सामर्थ जुड़ जाता है वहां असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है भारत का मिशन चंद्रयान नारी शक्ति का भी जीवन्त उदाहरण है इस पूरे मिशन में अने को विमेन साइंटिस्ट और इंजिनियर्स सीधे तोर पर जुड़ी रही है इन्होंने अलग-अलग सिस्टिम्स के प्रोजेक्ट डारेक्टर, प्रोजेक्ट मैनेजर ऐसे कई एहम जिम्मेदारियां सभाली है भारत की बेटियां अब अनन्त समझे जाने वाले अंतरिक्ष को भी चुनवती दे रही हैं किसी देश की बेटियां जब इतनी आकांशी हो जाए तो उसे उस देश को दिक्सित बनने से भला कौन रोख सकता है साथियों हमने इतनी उँची उडान इसलिए पूरी की है क्योंकि आज हमारे सपने भी बड़े हैं और हमारे प्रयास भी बड़े हैं चंद्रयान तीन की सफलता में हमारे वैज्यानिकों के साथ ही दूसरे सेक्टर्स की भी एहम भूमी का रही है तमाम पार्स और तक्नीकी जरूतों को पुरा करने में कितने ही देश वाशियों ने उगदान दिया है जब सबका प्रयास लगा तो सफलता भी मिली यही चंद्रयान तीन की सबसे बड़ी सफलता है मैं कामना करता हूँ कि आगे भी हमारा स्पेस सेक्टर सबका प्रयास से ऐसी ही अंगिनत सफलता है हासिल करेगा